और आप दिल्ली में हो और दिल्ली में गरीब लोगों की उपेक्षा करते हो, गरीब लोगों का वोट लेकर के आ गए, आ जाते हैं और यहां उनके इलाज पर हम 5 लाख रुपया खर्च करते हैं। ये कौन सी बात है? अरे बिहार हो, पूर्वांचल हो, किसी राज्य के लोग हों, यहां रहते हैं और यहां रहते हैं, उनके परिवार का अगर इलाज कहीं होता है तो एक खास बात नहीं है। लेकिन अगर कोई आता, हम भी तो सांसद रहे 6 बार, तो हमारे इलाके में, हम लोगों के पूरे बिहार में तो उसमें कोई इलाज नहीं हो पाता था ठीक से। वहां के अस्पताल की हालत क्या थी? जो ब्लॉक में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र था, 2006 के फरवरी में हमने सर्वे कराया, एक महीने में एक ब्लॉक वाले हॉस्पिटल में, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में एक महीने में औसतन 39 मरीज जाते थे, यानी एक दिन में एक या कभी-कभी 2। और हम लोगों ने जब काम करना शुरू किया, उसके बाद डॉक्टर का, नर्स का, पैरामेडिकल स्टाफ का और मुफ्त में दवा का प्रबंध करना शुरू किया, मरीजों की संख्या बढ़ने लगी। और आज आप मालूम है, अब बिहार के एक ब्लॉक में जब काम मिला हम लोगों को, तब मरीज की संख्या रहती थी 39 एक महीने में, और अब बिहार में औसतन एक प्रखंड के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में औसतन 10,000 मरीज इलाज कराते हैं एक महीने के अंदर। तो हम लोग तो इतना काम कर रहे हैं भाई। अब पहले, अब पहले तो वहां पर क्या जिला के अस्पताल की हालत थी। जिला के अस्पताल में मेरा अनुभव था, हम देखने गए थे एक जिला अस्पताल में बिहार शरीफ में एक पत्रकार को, वो बीमार थे, और जब हम वहां गए तो हमने देखा कि अरे अचानक से धब का क्या आवाज किया, तो पहली मंजिल पर भी हमने देखा कि जो अस्पताल था, जो बेड था मरीजों के लिए, उस पर कुत्ता सोया हुआ था। और जब हम लोग जा रहे थे कई आदमी, तो कुत्ता वहां से कूदा, तो ये देखा इलाज में नहीं जाते थे। और अब क्या स्थिति है, कितने मरीज जा रहे हैं, कितने नए मेडिकल कॉलेज की स्थापना हुई, हमारे नड्डा साहब का भी उसमें बहुत बड़ा योगदान है। तो कितने मेडिकल कॉलेज तक की स्थापना, हर तरह का काम हुआ। किस हिसाब से कहते हैं भाई, हम लोग जब यहां पर एमपी थे, कोई बिहार का आदमी आता था इलाज के लिए तो एम्स के लिए आता था, और हम लोगों की ये ड्यूटी रहती थी कि हम सब लोगों का इलाज कराएं। हमको बड़ा आश्चर्य हुआ कि दिल्ली सरकार के कौन अस्पताल में भाई बिहार से आदमी आएगा, 500 रुपया का गाड़ी भाड़ा लगा करके यहां पर आएगा 5 लाख। अरे यहां तो मदद हो रही है भाई, केंद्र सरकार की स्कीम है आयुष्मान भारत स्कीम, जिसमें गरीब परिवार को इलाज में मदद के लिए 5 लाख रुपए तक की सहायता होगी। और हम लोग तो 2007 से ही चला रहे हैं, स्कीम चला रहे हैं। कोई अगर बीमार है उसके इलाज के लिए हम लोग मदद करते हैं। अगर परिवार की आमदनी 2.5 लाख रुपया है सालाना, तो उससे उसके, उसके नीचे वाले तमाम लोगों को हम लोग इतनी मदद करते हैं। कोई बीमारी के इलाज में जितनी जरूरत है उतनी मदद हम लोग करते हैं, अधिक से अधिक मदद करते हैं। और अब तो आयुष्मान भारत स्कीम आ गया। अब इसके बाद ये कहना कहां से भाई 5 लाख रुपया खर्चा करते हैं, जब यह आयुष्मान भारत स्कीम भी नहीं लागू किया। तो भाई मुझको तो बहुत आश्चर्य होता है कि कौन-कौन लोग यहां के हैं और कितनी बड़ी संख्या में यहां पर बिहार और पूर्वांचल के लोग हैं, अन्य राज्यों के लोग हैं। उनके साथ इस प्रकार से ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। और जो लोग को भी मौका मिला है दिल्ली में सरकार चलाने का, हमने पहले भी कहा, सबको मालूम है, अरे दिल्ली तो देश की राजधानी है, दिल्ली तो सबकी है, और उसमें काम करने का मौका मिला और आपने क्या काम किया। इसलिए मैं तो यही कहूंगा कि सब लोग पूरा अलर्ट रहिए। और ये लोग कोई काम किए हैं जी, एक बात जान लीजिए, हम लोग तो हर क्षेत्र में काम किए, परिवहन के क्षेत्र में भी काम किया। हम लोग बिहार से दिल्ली आने के लिए कई बस की सेवाओं की शुरुआत कराई। आई जो दिल्ली सरकार है उससे अनुमति मांगे कि उसको दिल्ली तक आने का मौका दीजिए। आपको मालूम है, नहीं दिया आज तक मौका, नहीं दिया आज तक मौका। और गाजियाबाद तक लोग आते हैं, माने उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद तक पटना से चल करके बस आता है गाजियाबाद तक, और गाजियाबाद के बाद यहां आते हैं। किसका मदद किए हैं भाई? अरे यार रहता हूं जाएगा नहीं अपने पुराने घर पर, वहां से उसके और घर के दूसरे लोग आएंगे नहीं, ये राजधानी अन्य लोग आएंगे नहीं, तो ट्रेन से लोग आते हैं, कई तरह से लोग आते हैं, लेकिन बस की भी सुविधा दी तो दिल्ली तक आने नहीं दिए। हम तो कहेंगे भाई जितने भी बिहारी लोग हैं याद रखिएगा, अपना एक वोट बर्बाद नहीं करिएगा, इनको बता दीजिए।
और यहां पर एक एक वोट अपना दीजिए NDA को, यहां से ठीक है। हम लोगों के उम्मीदवार लड़ रहे हैं और बहुत अच्छे उम्मीदवार। आप सोच लीजिए, कैंसर के स्पेशलिस्ट हैं और ये पहले भी रह चुके हैं एमएलए। आज जब ये एमएलए होंगे और आगे बढ़ेंगे, हम लोगों को पूरा विश्वास है नड्डा साहब का इन पर मेहरबानी रहेगा, ये और आगे बढ़ेंगे, अभी हमको पूरा भरोसा है। इसलिए हम आप सब लोगों से कहेंगे, और एक एक चीज में ये जो बिजली की बात है, कुछ लोगों को कह दिया है कि इतना बिजली देते हैं, क्या बिजली है जी? आप लोगों को मालूम है देश भर में योजना है सबके घर में बिजली पहुंचाने की। हम लोगों ने पहले से शुरू किया और 2018 के अक्टूबर महीने तक Bihar में हम लोगों ने हर घर बिजली पहुंचा दिया है। हर घर बिजली हम लोगों ने पहुंचा दिया है। और आप जरा बताइए कि यहां पर कितने लोग मर जाते हैं। अभी हाल में घटना घटी, क्यों आग लगी और उसके उतने लोग शिकार हो गए। क्या मदद किया भाई? हम लोगों से तो जितना मदद था वो संभवता किए, यहां से ले जा करके उनके गांव तक भी पहुंचाए लोगों को, हर तरह की कोशिश करते हैं। यहां पर इसके लिए हम लोगों ने अधिकारियों की नियुक्ति कर रखी है कि Bihar के लोग अगर बाहर पीड़ित होंगे तो उनका सहयोग करने के लिए हर तरह का उपाय हम लोग करते हैं। हम लोग तो सब बात कर रहे हैं, लेकिन बिजली के बारे में क्या कर रहे हैं भाई? बिजली में ये जर्जर तार है, किस इलाके में जाकर देख लीजिए जहां इतने लोगों की मृत्यु हुई है और वहां पर तार की क्या स्थिति थी। और हम लोगों ने न सिर्फ हर घर बिजली पहुंचाया Bihar में, हम लोगों ने तय कर दिया कि हम Bihar के पुराने जर्जर तार को बदल देंगे, और हम लोगों ने Bihar में पुराने जर्जर तार को बदल दिया है। इसलिए कुछ लोगों का तो ऐसे ही है, काम करने की जरूरत नहीं है, प्रचार और विज्ञापन इस सब में जरा ज्यादा रुचि रहती है, काम हमसे क्या मतलब है। और हम लोग विज्ञापन और प्रचार में रुचि नहीं रखते हैं, हम लोग काम करते हैं। कौन जाता था, कहां जाता था, कितना समय लगता था लोगों को अपना घर जाने में, अब कितनी आसानी से पहुंच रहे हैं। Bihar के किसी भी कोने से चलकर पटना पहुंचने में हमने पहले लक्ष्य रखा छह घंटा, वो पूरा हो गया, तो अब तय कर दिया कि पांच घंटा में वो पहुंच जाए Bihar के किसी कोने से। ये सब काम कर रहे हैं हम लोग। तो कौन सा काम है जिसके बारे में हम लोगों ने प्रयास नहीं किया। तो ना ये पानी का काम करे, आपको मालूम है Bihar में हर घर नल का जल हम लोग पहुंचाने के लिए काम कर रहे हैं, और अब तो देश भर की स्कीम बन गई। लेकिन हम लोगों का लक्ष्य है Bihar में इसी साल हर घर तक नल का जल पहुंचा देंगे। और यहां देख लीजिए बड़ा बड़ा एरिया, और वहां पर सड़क नहीं, हम लोग गांव तक को सड़क पहुंचा दी, मोहल्ला तक को सड़क पहुंचते, टोला तक को पहुंचा रहे हैं। और हम लोगों का लक्ष्य है इसी साल के पहले ही, अंत होने के पहले, चुनाव में जाने के पहले काम बहुत तेजी से हो रहा। हर घर तक पक्की गली और नाली का निर्माण हम लोग करवा रहे हैं। हर घर तक नल का जल, जो हमने जिसका जिक्र किया, बिजली का, सब घर में शौचालय, सारा काम हम लोग कर रहे हैं। और उसी Bihar के लोग तो देश भर में, पूर्वांचल के लोग देश भर में हैं, अन्य राज्यों के लोग देश भर में रहते हैं, और उन लोगों को कितनी तकलीफ और कितना कष्ट, किस तरह से लोग रह रहा। और अभी बताया गया बाप क्या स्थिति है, सोच लीजिए किस प्रकार के पानी का इस्तेमाल यहां पर हो रहा, स्वच्छ पानी नहीं है। इसलिए वैसी स्थिति में भाई काम तो हम लोग करते रहे इतना तेजी से। अब एक बार यही हम लोग सब लोग अनुरोध करने आए हैं, और हम लोगों ने शुरू में ही बता दिया Bihar का जो भी है न्याय के साथ विकास हम लोग कर रहे हैं। और मालूम है इतना पिछड़ा राज्य है Bihar, और तब भी विकास का दर 11.3% हो गया। तो हम लोग तो काम कर रहे हैं। अब भाई दिल्ली जैसे राजधानी की जिम्मेवारी जिन लोगों को मिली उन लोगों ने कोई काम नहीं किया। इसलिए हम आप सब लोगों से अपील करने आए हैं यही कि 15 साल मिल गया Congress को, 5 साल मिल गया आम आदमी पार्टी को, अब इसके बाद अगला वक्त आप भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में NDA को दीजिए और एक अवसर देख लीजिए। देश में जिनकी सरकार।